इस लड़की को एक अजीब बीमारी थी जिसके चलते वो इलाज करने के लिए हॉस्पिटल में आती है वहाँ पर डॉक्टर उसे स्ट्रेचर पर लेटाता है और कहता है घबराना मत इतना कहकर वो अपने हाथों के गलव को खोलता है और उसमें कुछ चिप-चिपी पदार्थ लगा कर लड़की के प्राइवेट पार्ट में डाल देता है पर इससे लड़की को बहुत तकलीफ होती है और वो चिल्लाने लगती है पर थोड़ी देर बाद लड़की के साथ साथ डॉक्टर भी चीखने लगा ये देखकर लड़की हैरान थी और इधर डॉक्टर को ऐसा लग रहा था कि कोई उसके उंगलियों को अंदर से चबा रहा है वो अपने हाथ को खींचता है पर निकलता नहीं फिर लड़की जटके से दूर जाकर गिरती है और वो देखती है उसके सामने ही डॉक्टर के सारे उंगली अलग होकर बिखरे पड़े हुए है डॉक्टर के इस हालत को देखकर लड़की अपने कपड़े समेटती है और वहां से 9-11 हो जाती है ये कहानी शुरू हुई थी तब से जब लड़की और उसका दोस्त तालाब में नहाते वक्त मजे कर रहे थे और उसी के चलते अचानक लड़के का ओजार कटकर अलग हो गया था क्योंकि लड़की को एक ऐसी बीमारी थी जिसके चलते उसके प्राइवेट पार्ट में दात उगने लगा था